हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, अब हम करेंगे जी क्लास इलेवेंथ अकाउंट्स का by D K Goel book. Chapter हमने स्टार्ट किया था जी Bills of Exchange, और हमने पहले इसके रिगार्डिंग फर्स्ट फोर केसेस के अंडर क्वेश्चंस किए थे। फर्स्ट फोर केसेस, ये फर्स्ट, फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चंस तो आपके डेट्स, आपकी डेट्स से रिलेटेड था, मतलब ड्यू डेट्स फाइंड आउट करनी थी बेसिकली, जो फर्स्ट क्वेश्चन था और सेकंड क्वेश्चन था जी, ठीक है, ड्यू डेट्स फाइंड आउट करनी थी। और जी थर्ड जो क्वेश्चन स्टार्ट हुआ था, थर्ड क्वेश्चन से, थर्ड क्वेश्चन से देखिए केस नंबर वन, मतलब जब ओनर, मालिक, ड्रॉअर अपने पास बिल रख लेता है, ये केस नंबर वन कहलाता है, retaining the bill till due date, इसको केस नंबर वन बोला जाता है। इसके अंडर हमने किए थे third, fourth and fifth question. उसके बाद किया था जी हमने discounting of bill from the bank, जब बिल को बैंक से डिस्काउंट करवाया जाता है, ठीक है, सेकंड केस बोलते हैं इसको, sixth A and sixth B, हमने इसमें ये दो case, a, to questions cover up किए थे। और जी थर्ड केस था जी आपका endorsement of a bill. Endorsement होता है अगर हमने किसी थर्ड पार्टी के या फोर्थ पार्टी के पैसे देने हैं तो जो हमारे पास बिल है, एक्सेप्टेंस मिली हुई है जिस बिल के ऊपर, वो हम आगे इंडोर्स कर सकते हैं, ठीक है। एक, एक साइड से हमने पैसे लेने हैं, दूसरी साइड देने हैं, तो वही वाला बिल हम आगे नेक्स्ट फर्दर पार्टी को इंडोर्स कर सकते हैं। फोर्थ केस था जी sending the bill to bank for collection. Third case, तीन केसेस के बाद फोर्थ ये लास्ट केस है। इसके अंडर हमने किए थे जी question number eighth, ninth, tenth and eleventh, most important and most interesting questions. यहाँ चार के चार क्वेश्चंस में इन्होंने कंप्लीट सभी केसेस को भी कवर अप किया और जो भी और कुछ ह-, थोड़ा सा कुछ भी रह गया था इन तीनों केसेस में वो भी इन क्वेश्चंस में कंप्लीटली कवर अप किया। जैसे ये टेंथ और इलेवेंथ क्वेश्चंस में इन्होंने क्या किया, बेसिकली फोर के फोर केसेस ही आगे इकट्ठे ही, ठीक है, सो that कि वो जजमेंट कर सके स्टूडेंट्स को कितना केसेस के बारे में नॉलेज हुई है या नहीं हुई, ठीक है जी। ये क्या होता है, sending the bill to bank for collection, यानी कि इसको बैंक को इंक्लूड किया गया है, बैंक को। वैसे तो देखिए जो Bills of Exchange होता है एक लीगल डॉक्यूमेंट होता है, हमें बैंक से ही इसको डिस्काउंट करवाना होता है। यहाँ पर स्पेसिफिकली बैंक को कैसे इंक्लूड किया गया, जब ड्यू डेट आती है उसी टाइम बैंक के पास बिल भेज देना, मतलब उसके विद इन टू थ्री डेज पहले ही या उसी सेम डे, तो सो that कि जब बैंक के पास कस्टमर से पैसे आ जाए वो फिर हम, हमें इंटीमेट कर देता है इस क्वेश्चन में, ठीक है जी। बैंक हमें इंटीमेट कर देता है और इंटीमेट करने का मतलब है बैंक कस्टमर से पैसे रिसीव करके हमारे अकाउंट में डेबिट कर देता है, ठीक है। बैंक अकाउंट डेबिट यानी कि बैंक हमारा बढ़ जाता है। ये फोर्थ केस था जी, ठीक है जी। नेक्स्ट केसेस नहीं थे बेसिकली, ये retiring a bill under rebate.
यहाँ तक मेन क्वेश्चन से इलेवेंथ क्वेश्चन तक मोस्ट इंपॉर्टेंट या मेन क्वेश्चन से आपको इलेवन के इलेवन क्वेश्चंस बहुत अच्छे से आने चाहिए। यहाँ ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन से जो क्वेश्चंस हैं, केसेस नहीं है, इन्हीं के रिगार्डिंग रिगार्डिंग जो इलेवेंथ तक हमने क्वेश्चंस किए, इन्हीं को, इन्हीं जो बिल्स हैं, जो बी आर लिखते हैं, इन्हीं के रिगार्डिंग कोई ना कोई प्रॉब्लम हो गई या ठीक है, या पहले पेमेंट कर दी, ये वो सब चीज़ें कंसेप्ट्स हैं बेसिकली। यहाँ से start. Retiring a bill under rebate, rebate मतलब छूट देना, यानी कि जब हम कई बार किसी का पैसा जल्दी वापस कर देते हैं तो वो हमें छूट दे देता है, थोड़ा सा कंसेशन दे देता है, ठीक है, उसी को छूट कहा जाता है। डिसऑनर या Dishonour OF a bill, अकेला थर्टीन क्वेश्चन किया था, जब मैच्योरिटी डेट पर ड्रॉई पैसा नहीं देता, डिसऑनर कहलाते हैं उस बिल को, ठीक है। डिसऑनर या मैच्योरिटी डेट पर नहीं देता, ठीक है, या इन बिटवीन मुकर जाता है, कुछ भी इस टाइप का डिसऑनर होता है कि जब वो पेमेंट नहीं देता बस, फिर उस केस में डिसऑनर के केस में नोटिंग चार्जेस आया था, ठीक है। नोटरी पब्लिक के पास जाते हैं, नोटिंग करवाते हैं हम अपने बिल की, नोटिंग बोलते हैं इसे, ठीक है, नोटिंग करवानी पड़ती है अपने बिल की। नोटिंग करवाने के बाद उसकी सील स्टैंप लग जाती है, फिर उस, उस बिल के बेसिस पे हम स्यू कर सकते हैं, मुकदमा दायर कर सकते हैं ए पार्टी के ऊपर, ड्रॉयर के ऊपर, कि हाँ भी वो अपने पैसे देने से मुकर गया है, जबकि उसने लीगल, लीगल डॉक्यूमेंट पर साइन भी किए थे, ठीक है। फिर चार्जेस वगैरह लगते हैं, ये वो हमने ये क्वेश्चन किया था जी। Dishonour and renewal of a bill, अगर यही वाला बिल डिसऑनर हो जाता है तो वाई पार्टी वापस मान जाती है कि चलो ठीक है मैं दे देती हूँ बिल, पर उसको कुछ शर्तें एक्स पार्टी वाई के ऊपर लगाती है, क्योंकि वाई पार्टी ने इतना परेशान किया है एक्स को, क्योंकि डिसऑनर करवा दिया बिल, डिसऑनर के चक्कर में उसको नोटरी पब्लिक के पास जाना पड़ा, इतने चक्कर लगे ना एक्स के, इतनी परेशानी हुई, ठीक है, एग्जर्शन हुई उसको, तो इसलिए फिर रीन्यू करता है। जब रीन्यू करता है बिल, कुछ ना कुछ उसको एक्स्ट्रा के लिए बोलता है कि भाई तेने मेरे को परेशान किया है, तो उस फॉर्म में आ जाते हैं इंटरेस्ट वगैरह चार्ज करता है। अब इंटरेस्ट इस कुछ को, जैसे ये क्वेश्चन है, ये और ये ऊपर वाला भी है ना, इसमें भी इंटरेस्ट चार्जेस नहीं, इसमें तो जस्ट नोटिंग का था जो ऊपर वाला था। Fourteenth A and fourteenth B है, दोनों सिमिलर है, ब-, बस इसमें डेज के अकॉर्डिंग इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है, फोर्टीन्थ बी में मंथ के अकॉर्डिंग। जो ये इंटरेस्ट कैलकुलेट कर रहे हैं, ये कहता है कि तू अभी पेमेंट कर, अभी, प्रोवाइडेड that का मतलब है अभी पेमेंट कर इसका। फोर्टीन्थ ए और फोर्टीन्थ बी दोनों ही क्वेश्चंस ऐसे हैं, वो इंटरेस्ट की अभी पेमेंट करता है जितने टाइम के लिए उसने फिर से मैच्योर करवाया है, वो रीन्यू करवाया है बिल उतने टाइम के लिए, ठीक है जी। ओके, फिफ्टींथ कुछ सेपरेट क्वेश्चन है, फिफ्टींथ जो क्वेश्चन है अलग टाइप का क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें एक बारी ड्यू डेट दे दी, फिर कुछ पेमेंट कर दी, ठीक है, बिल्कुल डिफरेंट क्वेश्चन है बट अच्छा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, ठीक है। पार्शियल पेमेंट कर दी, जब मेच्योरिटी डेट आई फिर कहता मेरे पास पैसे का अरेंजमेंट होगा, फिर से मेरा बिल लिख दीजिए, ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन है। पर इसमें भी इंटरेस्ट के लिए कहता है कि भाई तू मेरे को जब पैसे लौटाएगा प्लस इंटरेस्ट करके तब लौटाएगा, ठीक है, इंक्लूड करके पैसा, अभी नहीं मांग रहा इसको, इस केस में वो इंटरेस्ट अभी नहीं मांग रहा इस केस में, ठीक है। फोर्टीन्थ ए और फोर्टीन्थ बी था वो उसी टाइम मांग रहा था, ये ध्यान रखना। एंट्री में थोड़ा सा फर्क हो जाएगा, वहाँ बैंक अकाउंट लिखेंगे बैंक टू इंटरेस्ट, यहाँ बैंक टू इंटरेस्ट नहीं लिखेंगे, पार्टी का नेम लिख देंगे, ए टू इंटरेस्ट आएगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना इस वाले क्वेश्चन में, मतलब इंटरेस्ट बेसिकली अभी हमने नहीं दिया, कब देंगे, मैच्योरिटी पे देंगे, इंक्लूड करके देंगे सारा। चलो जी अब हम चलते हैं जी अपने आज के टॉपिक की तरफ, ठीक है। यहाँ तक तो हो गया जी कंप्लीट। नेक्स्ट टॉपिक है जी हमारा dishonour of the bill discounted from the bank. अभी तक तो देखिए डिसऑनर ये क्वेश्चन था, फोर्टीन्थ ए, फोर्टीन्थ बी और फिफ्टींथ, तीन क्वेश्चन थे dishonour and renewal of a bill के ये थे, ठीक है। पर अब इस केस में क्या करेगा, बैंक के पास चला जाएगा जब डिसऑनर हो जाएगा बिल। डिसऑनर होने पर वो बिल वो फिर बैंक से डिस्काउंट करवा लेगा, ठीक है जी। क्वेश्चन देखते हैं कैसे। A sells goods for thirty thousand to B on January 2017, on the same day draws a bill on B at three months. इनको हम अंडरलाइन वगैरह करते जाएँगे। ए और बी दो पार्टीज हैं, ए ने बी के ऊपर तीन महीने के लिए बिल लिखा और बी ने एक्सेप्ट करके वापस कर दिया ए को। अभी यहीं तक रीड करते हैं, ठीक है। कब लिखा जी, 1 January 2017 को, तीस हज़ार का। चलो अब नेक्स्ट क्या होता है, ठीक है ये होगा, ठीक है जी। चलो तीन महीने के लिए लिखा ना, एक मिनट ऑन द, हाँ जी थ्री मंथ, थ्री मंथ का मतलब जनवरी है, ठीक है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, यानी कि फोर्थ ऑफ अप्रैल बनी, एक दो तीन चार, हाँ जी फोर्थ ऑफ अप्रैल हमारी ड्यू डेट बनी है इसके अकॉर्डिंग अभी तक। चलो नेक्स्ट चलते हैं। Who discounts it on fourth of February, okay fourth of February हमारी ड्यू डेट क्या बनी थी, फोर्थ ऑफ अप्रैल, उसको जल्दी होगी। देखो बैंक को कब कब इंक्लूड किया जाता है, क्योंकि जो ड्रॉई होता है वो तो टाइम पे, पे पेमेंट करेगा। ये जब उसने कह दिया कि मैं थ्री मंथ बाद करूँगा तो थ्री मंथ्स बाद ही पेमेंट करेगा। पर कई बारी जो ओनर होता है, मालिक होता है, ड्रॉअर होता है, ठीक है, बिल लिखने वाला होता है, उसको इमरजेंसी पड़ जाती है। तो इस केस में वही वाला केस है जो स्टार्टिंग में हमने क्वेश्चंस किए। तो इसको इमरजेंसी पड़ गई ए को, ए ने क्या किया फोर्थ फरवरी को, यानी फोर्थ फरवरी हमारी ड्यूटी डेट बन रही थी फोर्थ अप्रैल, दो महीने पहले जाके एडवांस में अठारह परसेंट के हिसाब से उसने इंटरेस्ट चार्ज किया ये, ठीक है, ए के लिए नुकसान है, ये बात का ध्यान रखना। उसने बैंक से डिस्काउंट करवा लिया ये वाला बिल।
चलो जी डिस्काउंट तो करा लिया, यहाँ तक भी बात काम खत्म होगा, कोई बात नहीं, हम इंटरेस्ट जो डिस्काउंट करवाया इसका थोड़ा सा लॉस में तीस हज़ार तीस हज़ार के ऊपर हम कैलकुलेट कर लेंगे अपना। पर बाई चांस क्या हुआ, the acceptance is dishonoured on the due date. जो बिल की उसने एक्सेप्टेंस दी थी, अब और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी थोड़ी सी ना, किसने, बी ने ए को एक्सेप्टेंस दी थी कि मैं तेरे को चार अप्रैल को बिल दे दूंगा, वो डिसऑनर हो गया ऑन the due date, ठीक है, चार अप्रैल को। जब डिसऑनर हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वो बिल देखिए वो वाला बिल डिस्काउंट करवा चुका था, वही वाला बिल, वो बिल कहाँ से डिस्काउंट करवा चुका था, तो बैंक से। ए ने बैंक से डिस्काउंट करवा लिया था, पर बैंक को भी क्या पता था कि डिसऑनर हो जाएगा बिल। फिर जब डिसऑनर हो जाता है, नोटिंग का केस आता है, ठीक है, नोटिंग चार्जेस लगते हैं। यहाँ पर यही जो fourteen A fourteen B question है वही वाला क्वेश्चन चला जाएगा वापस, वैसा सा बन जाएगा ये। अब the acceptance is dishonoured on the due date, the noting charges paid by the bank. अब ध्यान रखना, ठीक है, सम ऑफ the times जो नोटिंग चार्जेस है ओनर पे करता है, वहाँ लिखा आएगा, ठीक है, कई बार बैंक पे करता है। बैंक ने क्यों पे करे, क्योंकि ए तो अपना काम ख़त्म कर चुका था, पेमेंट ले चुका था, हिसाब किताब ख़त्म हो चुका था, बिल फंसा हुआ था बैंक के पास था, मतलब जो बिल था, ठीक है, उसने बैंक ने बी से अमाउंट वसूल करनी थी, लेनी थी बेसिकली। अब नोटिंग चार्जेस बैंक ने पे कर दिया। अब देखिए हमें, हम उससे कितने पैसे लेंगे, तीस हज़ार ये हो जाएंगे, दो सौ रुपये, तीस दो सौ प्लस, और उन्होंने एक बात और भी कही है ना यहाँ पर, देन ड्यू टू, यस हाँ लास्ट एंट्री पड़ी है जी यहाँ पर, ऑन फोर्थ अप्रैल, हमारी ड्यू डेट फोर्थ अप्रैल बनी थी, B accept a new bill, ठीक है जी, ड्यू डेट पे ही उसका डिसऑनर हुआ है ना फोर्थ अप्रैल को। बी ने क्या किया, एक नया बिल एक्सेप्ट कर दिया, चलो कहते कोई बात नहीं डिसऑनर हो गया, अब क्या पता इनसफिशिएंट फंड हो उसके पास है ना, इंतजाम ना कर सका हो। बी के ऊपर एक नया बिल लिख दिया गया दो महीने के लिए, ठीक है, ड्यू डेट यानी कि क्या बनेगी, फोर्थ अप्रैल में ऐड करेंगे हम दो महीने, याद ध्यान रखना इस बात का। Bill two month for the amount then due to a, यहाँ पर देखिए जी ये लास्ट क्वेश्चन में भी ऐसे आया था, कहते जब तू पेमेंट करेगा हमारे तीस हज़ार बिल की, तेने क्या करना, तीस हज़ार तो आप वो वाली पेमेंट करोगे, दो सौ नोटिंग चार्जिंग चार्जेस पे करोगे, प्लस बारह परसेंट के हिसाब से इंटरेस्ट पे करोगे उस टाइम, अभी नहीं, कुछ क्वेश्चंस में ऐसा था ना कि अभी पे करो हमें जो इंटरेस्ट है, पर इस वाले क्वेश्चन में और ऊपर वाला जो फिफ्टींथ करा था ना, प्लस ये देखिए फिफ्टींथ पे प्लस आ रहा ना, ये दोनों सिमिलर क्वेश्चन है, मतलब जो इंटरेस्ट पे करेगा वो एंड में पे करेगा, ऑन अ मेच्योरिटी डेट पे करेगा, ठीक है। लास्ट टू लाइंस को बहुत ध्यान से, लास्ट टू नहीं मतलब ये वाली जो लाइंस है इनको बहुत ध्यान से रीड करना, यहीं पर ही एंडिंग हो रही है बहुत अच्छे से क्वेश्चन की, ध्यान से बस, ठीक है। वो कह रहे हैं कि नोटिंग, देखो नोटिंग चार्जेस का कहीं लिखा नहीं होता, बट ऑब्वियस बात है नोटिंग चार्जेस पहले तो एक बारी जो ए पार्टी होती है या बैंक वो पे कर देता है, पर वो क्यों खर्च करेंगे, उनका कोई कसूर ही नहीं है, ना ए का कोई फॉल्ट है ना बैंक का कोई फॉल्ट है, किसका फॉल्ट था, बी पार्टी का फॉल्ट है। तो हम उससे कभी ना कभी लेके ही छोड़ते हैं ये जो नोटिंग चार्जेस होते हैं, तो फिर वो नोटिंग चार्जेस भी उससे हम लेंगे, ठीक है जी। और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी जो ये इंटरेस्ट के चार्जेस लगे हैं ये भी लगे, और प्लस मेन अमाउंट है, देखिए इसके ऊपर छः सौ रुपये, छः सौ, छः सौ चार, छः सौ चार, दो, आठ सौ चार, तीस, आठ सौ चार का टोटल हो जाएगा। अब हम क्वेश्चन देखते हैं जी कैसे करना क्या एंड में, journal entries to record this transaction in the books of A and B में करनी है, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है वैसे तो, पर ये दो तीन टॉपिक्स को कवर अप कर दिया, एक्चुअली ऐड ऑन कर दिया इसमें तीन चार क्वेश्चंस को ना, जो अभी अभी हम हमने किए हैं वो सभी क्वेश्चंस को। देखिए आप भी ऐसी मेंटेन कर लेना, ठीक है जी। बी अकाउंट डेबिट, ठीक है, अकाउंट नहीं sorry, B 1st January to sales being goods sold thirty thousand की। सेकंड एंट्री होगी बी आर एक्सेप्टेंस दे दी तीस हज़ार की, यहाँ तक तो बढ़िया चल रहा था काम। फिर अभी बी का कुछ नहीं हो रहा, ठीक है, ए को इमरजेंसी पड़ेगी फोर्थ ऑफ फरवरी, दो महीने एडवांस में, ध्यान रखना इस बात का, fourth of February, fourth of April हमारी ड्यू डेट थी, दो महीने एडवांस में वो चला गया, डिस्काउंट करवाने करवा लिया नौ सौ रुपये, नाइन हंड्रेड रुपीज़। देखिए कैसे कैलकुलेट करते हैं, जो रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया होता है into two percent, two month, two month के जितने महीने पहले चला जाए ए, उतने ही मंथ का हमेशा यहाँ पर डिस्काउंटिंग चार्जेस लगते हैं, ठीक है, यानी कि नुकसान उतने महीने का काउंट होगा ना। अगर, अगर वो मान लो फोर्थ फरवरी की जगह फोर्थ मार्च जाता तो एक महीने का तो थोड़ा कम हो जाता नुकसान, रेट जाता, ठीक है। चलो नाइन हंड्रेड यहाँ आ गया जी, ये लॉस हो गया इसके लिए। अब फोर्थ ऑफ अप्रैल को तीस दो सौ, ठीक है जी, क्या है ये, वो जो डिसऑनर हुआ था बिल, आपको पता है जब भी डिसऑनर हो जाता है बिल, ठीक है, यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है ना कि acceptance, the acceptance is dishonoured, जो उसने एक्सेप्ट करा था bill fourth of April due date, यही वाला बिल, बिल्कुल ऑपोजिट एंट्री हो जाती है, ठीक है जी। B to bank account, bill dishonoured and noting charges paid by bank, ठीक है जी। अब क्या हुआ, क्योंकि देखिए ये एंट्री का ध्यान रखना, बिल्कुल ही ऑपोजिट एंट्री नहीं होगी यहाँ पर। यहाँ पर वो पेमेंट ले चुका था, इस वाली एंट्री का स्पेसिफिकली ध्यान रखना, अदरवाइज तो हम बिल्कुल ही क्या करते हैं ऑपोजिट एंट्री कर देते हैं इसकी जब डिसऑनर होता है। बी डेबिट करते हैं टू बी आर करते हैं, पर बी आर का काम वो ख़त्म कर चुका था, बी आर तो है ही नहीं इसके पास, अब क्या करता वो। तो इस केस में एंट्री क्या होती है, बी डेबिट टू बैंक, ठीक है जी, टू बैंक उतने से कम हो जाते हैं ना टू बैंक अकाउंट, तीस दो सौ से दो सौ रुपये, ठीक है जी, किस चीज़ के नोटिंग चार्जेस, क्योंकि देखिए तीस हज़ार तो ये लेके जा चुका है, दो सौ रुपये इसने पे करे हैं, बैंक ने पे करे हैं, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है noting charge paid by the bank.
नेक्स्ट एंट्री आएगी जी फोर्थ ऑफ अप्रैल को। अब ये ड्यू की है इंटरेस्ट, वो कहता है कैलकुलेट कर ले पहले, तो अभी ड्यू कर दे इंटरेस्ट पर पेमेंट तब करनी है यहाँ पर, ठीक है जी। जब वो एक्सेप्टेंस देगा, बी ने बिल की एक्सेप्टेंस दी है, B debit to interest account छः सौ चार पे कैसे आए, दो महीने, ठीक है, जितने मंथ के लिए उसने फिर से बिल रीन्यू करवाया होता है, फिर से नया बिल टू मंथ के लिए दोबारा से लिखवाया ना, दो महीने इंटू ट्वेल्व परसेंट रेट दिया हुआ है बुक में आपके ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से छः सौ चार पे इंटरेस्ट बना, ठीक है जी। देखो चार अप्रैल को फिर से डिसाइडेशन हुआ, क्या हुआ कि बी ने एक नया बिल एक्सेप्ट करा, ठीक है जी, टू मंथ के लिए। देखिए यहाँ पर फोर्थ अप्रैल को बी ने एक नया बिल एक्सेप्ट करा दो महीने के लिए बारह परसेंट इंटरेस्ट के हिसाब से टुगेदर, टुगेदर, ठीक है, इकट्ठा पे करेगा। पर हमें हिसाब अभी लगाना पड़ेगा कि कितना निकलेगा, दो महीने बारह परसेंट तीस हज़ार अमाउंट के ऊपर, ठीक है, ये ध्यान रखना बात, तीस हज़ार अमाउंट के ऊपर छः सौ चार, तीस हज़ार के ऊपर ही लगेगा, याद रखना, दो सौ नहीं लेना है, दो सौ हम बाद में ऐड करेंगे। देखिए अब हमारी छः सौ चार ये अमाउंट होगी, ठीक है जी, दो सौ रुपये हमारी यहाँ पेंडिंग पड़ी थी, तीस हज़ार दो सौ प्लस छः सौ चार, तीस आठ सौ चार का हमने बिल लिख दिया उसके ऊपर बी आर, मतलब कि एक्सेप्टेंस मिल गई, हम लिख चुके हैं फोर्थ ऑफ अप्रैल को, ठीक है जी, फोर्थ ऑफ अप्रैल को लिख दिया। पर लास्ट एंट्री भी होनी थी इसकी, लास्ट एंट्री क्या होएगी जी, A to new acceptance given, ठीक है जी, यहाँ पर फोर्थ अप्रैल को बी आर, ठीक है जी, एक्सेप्टेंस मिल गई टू बी तीस आठ सौ चार का। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्या करना जी, बुक्स ऑफ बी में, हाँ जी, यहाँ पर देखिए ए ड्रॉरर था, बी ड्रॉई है। परचेजेस फ़र्स्ट जनवरी को क्या लिखने हैं हमने, क्या एंट्री आएगी जी, journal entry purchases account debit to A. ये फाइव कॉलम्स का जर्नल का जो परफॉर्मा होता है, जर्नल एंट्रीज का जो परफॉर्मा होता है फाइव कॉलम्स का होता है, date, particulars, amount, debit amount, credit amount, ठीक है। यहाँ लेजर फोलियो होता है वन टू थर्ड नंबर पे, ठीक है, उसको थोड़ा सा आप प्रॉपरली मेंटेन करके चलना। चलिए जी, purchases account debit to A तीस हज़ार। उसके बाद उसने बिल की एक्सेप्टेंस दी थी A to B P account, ये भी आपको पता है तीस हज़ार की फ़र्स्ट जनवरी को दी थी। थर्ड नंबर पे क्या हुआ था, बैंक ने पे कर दिए थे टू हंड्रेड नोटिंग चार्जेस पर, वहाँ कहीं नोटिंग चार्जेस नहीं लिखा जाता होता है ए की बुक्स में, बी की बुक्स में हम नोटिंग चार्जेस ही लिखते हैं, ठीक है।
सो क्योंकि उनको तो पता ही होता है, पर इसको बताना होता है कि भाई तेरे हम दो सौ रुपये किस रिगार्डिंग चार्ज कर रहे हैं, ठीक है। तीस का बिल था, दो सौ रुपये हम क्यों लेना चाह रहे हैं, रिगार्डिंग that आपके लिए एक्सपेंसेस है, लॉस है, नोटिंग चार्जेस दो सौ रुपये, नोटिंग चार्जेस हेड के अंडर आता है ये नोटिंग चार्जेस अकाउंट, तीस दो सौ हो गए जी। अब यहाँ पर क्या बात हुई थी कि आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा छः सौ चार रुपये, जो कि अभी हमने कैलकुलेट किया था। छः सौ चार कैसे कैलकुलेट किया था, तीस हज़ार के ऊपर टू मंथ का ट्वेल्व परसेंट से, ठीक है जी। फोर्थ ऑफ अप्रैल को ये सारी बातचीत फोर्थ ऑफ अप्रैल को हुई है, जो ये आपका बिल भी डिसऑनर हुआ। नोटिंग चार्जेस इसी के साथ ही ऐड किए जाते हैं ना, देखिए इसकी ऑपोजिट एंट्री आ गई ना जी। Bills acceptance given BP to A, यहाँ पर A to BP, BP to A, यहाँ पर देखिए जी, यहाँ पर इंटरेस्ट अभी ड्यू है, बैंक नहीं किया, जैसे हमने फोर्टीनथ और फोर्टीनथ ए और बी में बैंक कर दिया था क्योंकि वो कह रहा था अभी दीजिए मेरे को, ठीक है। फिफ्टींथ में भी नहीं किया था और सिक्सटींथ में भी नहीं किया, यहाँ ड्यू कर दिया। कब पेमेंट करेंगे इसके साथ, यानी कि बिल लिख देंगे, बस कंप्लीट बिल लिख देंगे, जब मैच्योरिटी डेट होएगी तब हम पेमेंट कर देंगे, ठीक है जी। Interest six hundred four to A, interest due to A की देना बनता है, ड्यू हो गया, हमने छः सौ चार ये देने हैं, दो सौ रुपये नोटिंग चार्जेस के देने हैं, छः सौ चार चार रुपये इंटरेस्ट के देने हैं, तीस हज़ार की जो मेन अमाउंट थी वो देने। फोर्थ ऑफ अप्रैल को अब क्या करना है हमने, A debit to BP account, bill लिखकर एक्सेप्टेंस दे दी हमने तीस हज़ार आठ सौ चार रुपये की न्यू बिल्स एक्सेप्टेंस गिवन। आपने ध्यान रखना है क्वेश्चन को आपने यहीं तक करना है, ठीक है। क्यों करना है, क्योंकि क्वेश्चन में उन्होंने एंड में नहीं लिखा कि वो जो लिखा होता है कि जैसे देखिए यहाँ देखिए है ना, the second bill is duly met on maturity, ये वाला शब्द नहीं लिखा यहाँ पर, मैट ऑन मैच्योरिटी, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है। भुगतान देय तिथि को हो जाता है, यहाँ हिंदी में लिखा ना कि भुगतान देय तिथि को हो जाता है, यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं लिखा, बस जस्ट स्वीकृति मिली है हमें, ठीक है। यहाँ देखिए on fourth of April B accepts a new bill at, सिर्फ बी ने एक्सेप्ट करके दो महीने का bill plus rate of interest total जितना भी खर्च हुआ था क्लियर हिसाब करके पूरा, ठीक है, उसको सिर्फ एक्सेप्टेंस दी है, बिल के ऊपर साइन करके दिए हैं ए को। यहाँ पर कहीं पे भी मेंशन नहीं है the duly met on maturity, मतलब the bill is duly met on maturity, ठीक है, कि पूरी तरह से भुगतान हो गया। तो हम लास्ट एंट्री नहीं करेंगे, हम भी लास्ट एंट्री को बस यहीं पर, मतलब लास्ट एंट्री हमारी बेसिकली यही मानी जाएगी, न्यू बिल्स एक्सेप्टेंस गिवन तक, ठीक है। इस साइड भी ऑब्वियस बात है फोर्थ ऑफ अप्रैल, क्योंकि फोर्थ ऑफ अप्रैल में टू मंथ ऐड करेंगे प्लस थ्री डेज ग्रेस के ऐड करेंगे, फिर हमारी मेच्योरिटी डेट आएगी, बट हमें ज़रूरत ही नहीं निकालने की जब उन्होंने लिखा ही नहीं। तो ऐसे ही जी आप ए की बुक्स में भी क्या करोगे, यहाँ पर लास्ट में बस बी को एक्सेप्टेंस मिल गई, बी को सॉरी ए को बी से एक्सेप्टेंस मिल गई तीस आठ, यानी कि फ्रेश बिल जो लिखा गया अब तीस आठ सौ चार का है, सारा हिसाब किताब करके इंटरेस्ट ऐड करके सब कुछ ऐड करके, ठीक है जी। और इसी के साथ ही टोटल सिक्स एंट्रीज है। इसी के साथ ही आपका ये question number dishonour of the bill discounted from the bank complete हुआ, ठीक है जी। स्टूडेंट्स आपने भी अपने नोट्स या समझ लेना है। और इसी के साथ ही सच आपका ये लास्ट क्वेश्चन है फिफ्टींथ के साथ इलस्ट्रेशन भी करनी है आपने सभी ने, ठीक है। इलस्ट्रेशन जितनी ज़्यादा इलस्ट्रेशंस करोगे इलस्ट्रेशन से आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिफिकेशन होगी और प्लस आपका ट्वाइस सा टाइम, ठीक है। सेम सेम क्वेश्चन जैसे हम कर रहे हैं इधर प्रैक्टिकल्स, और साथ ही आप अगर इलस्ट्रेशंस करोगे आपकी डबल प्रैक्टिस हो जाएगी। देखिए यहाँ पर सिमिलर क्वेश्चन है इसी टाइप का, फिफ्टींथ हमने शायद से कर लिया था, हाँ जी फिफ्टींथ हमने अभी इलस्ट्रेशन की थी, लास्ट डिस्कस करी थी फिफ्टींथ, ठीक है जी। फिफ्टींथ नहीं, फिफ्टींथ करते हैं, फिफ्टींथ नहीं करी हमने, फोर्टींथ करी थी, फिफ्टींथ है ये वाला, ठीक है। ये बिल्कुल वही वाला सिमिलर क्वेश्चन है जो अभी हम अभी अभी हमने डिस्कस किया। इसकी भी देखिए लास्ट एंट्री बिल्कुल डिट्टो वैसी है, थ्री मंथ का एक्सेप्टेंस दे दी, लास्ट लास्ट वाली लाइंस पढ़ी है ना, थ्री मंथ की दे दी, then due together with interest, वही वाला टुगेदर आ गया वैसे का वैसा सब कुछ, ठीक है। हिंदी इंग्लिश में दोनों में जो भी लाइन आपको टफ लगती है कोशिश करो इंग्लिश से पढ़ो, जो भी लाइन आपको टफ लगती है उसकी थोड़ी सी हिंदी देखने चले जाओ हिंदी में, ठीक है जी। कहीं कहीं पूरा मत कोशिश करना पूरा हिंदी में पढ़ने की, जहाँ से आपको लगता है थोड़ा सा टिपिकल लगा हिंदी में देख लो, कोई बात नहीं, ठीक है। पर कोशिश करो इंग्लिश से ही ट्राई करना है, क्योंकि हमने सारी जर्नलाइजिंग एंट्री सब कुछ यहीं से उठाकर ही करनी है सब सभी चीज़, ठीक है। सारी अमाउंट्स क्या, फिगर्स क्या, वर्ड्स क्या, इंग्लिश की सब कुछ, ठीक है। जो भी जैसे डिसोनर्स वर्ड है जो भी, ठीक है, हिंदी से करोगे आपकी इंग्लिश लिखने में प्रॉब्लम आएगी। तो देखिए वही सिमिलर क्वेश्चन है, आपने यहाँ से भी कर लेना वहाँ से भी कर लेना, ठीक है जी। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन ये बिल्कुल सिमिलर है हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। देखिए और इन्होंने वही वाली दोनों की बुक्स में बुक जर्नल ऑफ ए बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है। देखो कितने बढ़िया वे में इन्होंने भी किया हुआ, आप भी ऐसी मेंटेन कर लेना अपनी रफ कॉपी पे या फेयर कॉपीज पे या रफ कॉपी पे निकाल के देख लेना, जो भी आपको बेटर वे लगता हो, ठीक है जी। इसकी इंटरेस्ट क्या कि एक, एक दो एंट्री और होगी इसकी। हाँ देखिए ना, बिल पेबल लिख दिया बस जस्ट कंप्लीट। उन्होंने भी नहीं पेमेंट करी, बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन है फिफ्टींथ, यानी कि इलस्ट्रेशन फिफ्टींथ है, क्वेश्चन इन्होंने इधर सिक्सटींथ कर दिया, बस थोड़ा सा यहाँ पर इन्होंने एक दो क्वेश्चन आगे पीछे कर दिया, ठीक है। और जी इसी के साथ ही जी आपका ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटींथ कंप्लीट होता है, ठीक है जी। जल्दी मिलते हैं जी क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ के साथ। Thank you students.